हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपका अपना चैनल Exam Format पर। आज हम लोग नागपुरी का बेहद इम्पोर्टेंट पार्ट बनकेवरा भाग का जो पद भाग है उसको देखेंगे। और पिछले लेसन में आप लोग कहा गया था कि पद भाग पढ़ कर आइएगा। हम लोग पंद्रह पोएम का जो महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं उसको यहाँ पर कलेक्शन किया गया है और उसी का हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो चलिए बिना लेट के आज का स्टार्ट करते हैं। बनकेवरा पद भाग संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। पहला प्रश्न क्या है देखिएगा आप लोग। बनकेवरा भाग एक पद भाग में कतई कविता का संकलन है। इतना अच्छा प्रश्न है और आप लोग को ये जानना चाहिए कितना प्रश्न आ, कितना कविता है पद भाग वन में। अठारह कविता है, अट्ठाईस, तीस और बत्तीस। कितना कविता है, कितना पोएम हम लोग पढ़ रहे हैं? बिल्कुल सही जवाब घ हो जाएगा बत्तीस। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग आंसर देते चलिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपका इतना परफेक्ट आंसर कितना हुआ। ठीक है, आप लोग का सबका लगभग का लगभग कमेंट रीड करने की कोशिश किया जाता है और बहुत कोशिश किया जाता है कि उसका रिप्लाई दिया जा सके। तो आप लोग कम से कम बताइएगा तो आप लोग का कम से कम रिवीजन होगा, रिकॉल होते रहेगा, तो आप लोग एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। चलिए आगे देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। बनकेवरा भाग एक पद भाग कर पहल कविता का क्या नाम है के? फिर से अच्छा प्रश्न है। पहला कविता का क्या नाम है वो पूछा है। एकदम पूरा जड़ से लेके पूरा शुरू से लेके जड़ से लेके पूरा फेड़ तक पूरा पढ़ेंगे हम लोग शानदार तरीका से। इसीलिए ये पंद्रह कविता का है, नेक्स्ट अगले दिन पंद्रह कविता का आएगा। तो इसमें पहला दूसरा प्रश्न देख रहे हैं तो क्या है पहला कविता का नाम? बिल्कुल आसान प्रश्न है, गणेश वंदना। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग। हेठे देवाल में से कौन धनेंद्र प्रवाही का कृति लागे? धनेंद्र प्रवाही के आप लोग कविता का ट्रिक का बनाया हुआ वीडियो जाकर देख सकते हैं और लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सब सब कविता का राइटर का ट्रिक के साथ बताया हुआ है। तो इसके बाद धनेंद्र प्रवाही का ये कौन सा ये है कविता बताइए? तो बिल्कुल कौन है? तो अनमोल है, अनमोल कविता का नाम है अनमोल, धनेंद्र प्रवाही जिसका राइटर है। प्रश्न बिल्कुल ऐसे ही पूछेंगे, एग्जाम हॉल में ऐसे ही दिखेगा। कविता के अनुसार सिद्धिदाता के का नाम है के? बहुत शानदार प्रश्न। सिद्धिदाता किसका नाम है? अर्जुन सिंह, कृष्ण भगवान, गणेश भगवान या माँ पार्वती? किसका है? दीजिए आंसर। बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ग, गणेश भगवान को ही सिद्धिदाता कहा गया है कविता में, गणेश वंदना में। नेक्स्ट प्रश्न, गणेश वंदना कविता का रचना कठ पद में करल जाए है। अब पद के कौन कितना पद में है उसका भी ट्रिक के साथ दिया हुआ है, कहीं नहीं मिलेगा इतना शानदार तरीका से। और वो भी फ्री पोस्ट पूरा कंप्लीट कोर्स कराया हुआ है, जाकर देख सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा पांचवा का? बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन इसका भी क्या हो जाएगा? तो ग हो जाएगा, चार पद में रचना किया गया है गणेश वंदना का। आगे देखते हैं हम लोग। धनी गोपनंद धाम, धनी है गखुला ग्राम, धनी जेकर जसोमती मैया गे साजन, चलहु देखन जदोरिया।
ये कविता का दो लाइन दे देगा एग्जाम हॉल में आपको, एग्जाम पेपर, पेपर में, और आपको पूछेगा ये कौन राइटर का लिखा हुआ है या कौन कविता से लिया गया है। प्रश्न इसमें क्या है, तो धनी गोप नंद धाम, धनी है गखुला ग्राम, धनी जेकर जसोमती गई मैया के साजन, चलू देखन जदोरिया। अब इसमें पूछा है कि कौन कविता से लिया गया है, कौन कविता से लिया गया है, ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास है, श्री वृंदावन पर, गणेश वंदना, राम रघुवरे और मनमोहनी। बताइए किसका है? बिल्कुल ऑप्शन छठा क्या हो जाएगा आंसर? का श्री वृंदावन से लिया गया है। ठीक है, श्री वृंदावन से ये लिया हुआ है, ऑप्शन का हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न, कविता श्री वृंदावन पर में आवल शब्द या शब्द, शब्द या शब्द, ठीक है, अधम कर माने बताओ। इसमें कविता में एक जगह वर्ड आया है अधम, ठीक है, अधम, अधम, तो उसका मीनिंग बताइए क्या होता है मीनिंग। नेक इंसान, पापी, योद्धा या क्यों नहीं। वहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप लोग, जब कविता पढ़िएगा तो नीचे शब्दार्थ मिलेगा, एग्जाम में आपको शब्दार्थ से भी मीनिंग पूछेगा, इसीलिए यहाँ पे वो प्रश्न डाला गया ताकि आप लोगों को एक आइडिया मिल सके। तो अधम का मतलब क्या होता है? बिल्कुल ऑप्शन ख पापी होता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग, हेठे देवल कविता में केकर में हंस का वर्णन होलक है? किसमें हंस का वर्णन हुआ है? कितना शानदार प्रश्न है, ऐसा पूछ देगा तो किसमें? बिल्कुल बहुत आसान प्रश्न है, नल दमयंती विवाह में, जिसमें राजा नल का, आ, स्टोरी बताया गया है, जो कि विदर्भ का ये रहता है। आगे देखते हैं, कविता राम रघुवरे कर लेखक है के? अब राम रघुवरे का लेखक कौन है बताइए। चार ऑप्शन है, पौराणिक गौरीनंद शर्मा, दृगपाल रामदेव घरिया, अर्जुन सिंह और मृत्युंजय नाथ शर्मा। तो क्वेश्चन नाइन का सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल राम रघुवरे, तो पौराणिक गौरीनंद शर्मा का ये लिखा हुआ कृति है। आगे देखते हैं, विदर्भ नगर का नाम कौन कविता मालक है? बहुत अच्छा प्रश्न, अभी बताया था कि नल, राजा नल विदर्भ नगर, तो ये ऑप्शन का नल दमयंती विवाह से है। आगे देखते हैं हम लोग, इंद्रसेन सूत भेल दुख दंद दूर भेल महानंदने, सॉरी इंद्रसेन सूत भेल दुख नंद, एक सेकेंड, हाँ चलिए क्वेश्चन इलेवन क्या है? इंद्रसेन सूत भेल दुख दंद दूर भेल महानंदे भीड़ भरे भूप द्वार गोई महानंदे। इसमें कविता पंक्ति में आवल शब्द भूप कर अर्थ बतावा। बिल्कुल आसान प्रश्न है, भूप इसका मीनिंग पूछ दिया, वहां पे कविता में आया था, क्या होगा? आपन, राजा, आकाश या गहना? क्या? बिल्कुल ख राजा, भूप मतलब राजा। चलिए आगे देखते हैं, लेखक अर्जुन सिंह के अनुसार कौन बाजा सबसे बेस बाजेला? अब इसको जानना पड़ेगा कि प्रश्न कहाँ से पूछा गया है, तो ये बाजा कविता से पूछा गया है, ठीक है। तो कौन सा बाजा? तो कुटासी बाजा को सबसे अच्छा कहा गया है। कहने का मतलब है कि किसान के लिए सबसे पहले औजार क्या है? कोड़ी कुदाल है, ठीक है। अब उसको कौन बनाता है? तो लोहार बनाता है। तो लोहार कहाँ से बनाता है? तो कुटासी से मारता है ना। तो जब बनाने टाइम टक टक मारता है, छेचता है, कूटता है, तेज करने के लिए कोड़ी को, तो उस टाइम आवाज निकलता है, उसी को बाजा का नाम दिया है, ठीक है, तो कुटासी बाजा। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। गांव कर मूध ठाव के मतलब मुख्य ठाव के जो एगो फेमस जगह को का कहल जाए, क्या कहा जाता है? उमैक, खोइर, बरंडो या पेपला, क्या बोला जाता है बोलिए? बिल्कुल तेरह को खा हो जाएगा, खोइर आंसर हो जाएगा, खोइर। चलिए आगे देखते हैं, खोइर मुख्य जगह को बोला जाता है। बसंत कविता का रचयिता है क्या? कविता बसंत, बसंत कविता उसका रचयिता कौन है? डॉक्टर भुवनेश्वर अनुज, नईमुद्दीन मिर्दाहा, सहनी उपेंद्र पाल नहन और लाल रणविजय नाथ सहदेव। कौन है? बसंत कविता जी, बिल्कुल नईमुद्दीन मिर्दाहा का है, ठीक है। आगे देखते हैं, संगे चलब कविता का रचना कतई पद में करल गेलक? अब संगे चलब कविता का रचना कितना पद में किया गया है बताइए? तो बिल्कुल कितना, तो पांच पद में किया गया है, पांच पद में संगे चलब। आगे देखते हैं, ए होरी अम्बा मंजरे देखू मद भरे, ऋतु गति ऐसन फर धरे, ए होरी कोकिल कुहू कुहू शोर करे, डारी डारी शब्द करी उड़ी फिरे। देवल कविता केकर लिखल है के? अब कौन कविता से तो हम लोग जानते हैं किसका है, उसको जानना पड़ेगा पहले कौन कविता से लिया गया है, तो बसंत कविता से लिया गया है, ठीक है। तो उसको कौन लिखा है? बिल्कुल नईमुद्दीन मिर्दाहा, ये ये हो गया। बिल्कुल ऐसे ही प्रश्न मिलेंगे आपको। हेठे देवल में से कौन कविता का रचना अठारह पद में करल जा गेलक है? देख रहे हैं ना, बहुत बड़ा कविता है, इसलिए ये ये प्रश्न बनाना जरूरी था। तो कौन? बिल्कुल अठारह पद में कौन है? तो बसंत ही है, बसंत। आगे देखते हैं हम लोग, गणेश जी के, के गणेश जी के कौन कौन नाम से जानल जाएला? प्रश्न कहाँ से पूछा है? तो गणेश वंदना से पूछा है, तो गजबदन बिल्कुल बोला गया है, विनायक, सिद्धि विनायक सब बोला गया है ये। आगे देखते हैं, दमके दामिनी ज्योति के के कहल जाए है? दमके दामिनी ज्योति के के कहल जाए है? बिजली का चमक का मीनिंग से पूछा गया है, ठीक है। चेहरा का चमक से मनमोहनी हाँ से लिया गया है। लकड़ी का चमक से कोई नहीं, किससे? तो बिजली का चमक से लिया गया है, ठीक है। ये आंसर हो जाएगा आपका। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, हेठे देवाल में से कौन कविता गीत का रचना लुझरी राग में करल जाए है? कौन कविता गीत का रचना लुझरी राग में किया गया है? लुझरी राग में राम रघुवर, चांद मुस्का, बसंत, मनमोहनी, किसका बताइए? प्रश्न बिल्कुल ऐसे पूछेंगे और यही सब प्रश्न रहेंगे एकदम ऑप्शन घ मनमोहनी। आगे देखते हैं हम लोग, परमवीर अल्बर्ट एक्का के कौन पुरस्कार सम्मानित करल जाए है? कौन पुरस्कार सम्मानित किया गया है? पद्म भूषण, परमवीर चक्र, भारत रत्न, वीर चक्र। अरे नामे में तो दिया हुआ है जी, परमवीर अल्बर्ट एक्का मतलब परमवीर। चलिए आगे देखते हैं, कविता रिंगचिंगिया केकर कृति लगे? कविता रिंगचिंगिया किसका कृति है? एकदम बिल्कुल प्रफुल्ल कुमार राय, ठीक है, इनका रचना है। आगे देखते हैं, वीर सेनानी गणपत बिरसा विश्वनाथ कर नाम कौन कविता मालक है? वीर सेनानी गणपत बिरसा भगवान विश्वनाथ सहदेव का नाम कौन कविता में आया है? ऐसा प्रश्न पूछेगा, किसमें आया है बताइए?
तेईस का क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब, संगे चलब में। ठीक है, सब मिलजुल के संगे चलब वाला में है। आगे देखते हैं, शीतक बूंद कविता में का ढरके लागेला? का ढरकना मतलब बहना, क्या गिर बहता है <coughs> शीतक बूंद कविता में क्या? तो जिंदगी, शीत का बूंद के समान जिंदगी बहते आ रहा है, बीतते जा रहा है जिंदगी। शीतक बूंद कविता में कवि का के शीत कर बूंद माइन है? का के? बिल्कुल जिंदगी के, ऑप्शन घ। आगे देखते हैं, बाजा कविता कौन राग में लिखल जाए है? कौन राग में लिखा गया है बाजा? अरे कौन बजा बजे गुइया बेस, कौन बजा बेस। तो इधर से क्वेश्चन है, इधर से प्रश्न आया है, नीचे वाला सेकंड स्टेंजा में उसका जवाब दिया गया है। तो फगुआ पूछा रही, जिसमें प्रश्न उत्तर चलता है, तो फगुआ पूछा रही है। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग, कवि परमवीर अल्बर्ट एक्का कविता में कौन बछर कर युद्ध कर चर्चा कर है? कौन साल का युद्ध का वर्णन हुआ है? उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर। बताइए। भारत बांग्लादेश का आज़ादी के टाइम का जी, तो उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर का है, इसमें शहीद हो गए थे। कवि के मुताबिक कौन महीना कर आते ही प्रकृति में आनंद का संचार हो जाए? कौन महीना का है? आषाढ़, सावन, भादो, कार्तिक। तो कवि के मुताबिक तो कौन सा? तो वसुधा के देहु जीवन से लिया गया ये प्रश्न। तो आषाढ़, आषाढ़ महीना को में आते ही प्रकृति में आनंद का संचार हो जाता है। यही टाइम से ना बरसात स्टार्ट होता है जी। नेक्स्ट प्रश्न, वसुधा के देहु जीवन में कवि कौन कौन पर्व त्योहार का वर्णन कर है? कितना अच्छा प्रश्न है, लास्ट में कमेंट करके बताइए कितना सही आपका हुआ। वसुधा के देहु जीवन में कवि कौन कौन पर्व त्योहार का वर्णन कर है? तो करम, जितिया, तीज सब है। किसका? बिल्कुल सब, सबका किया गया है, सबका। ठीक है, और आप सभी दोस्त से रिक्वेस्ट है कि जो अभी भी स्टार्ट अगर तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं ना, तो उनको भी साढ़े तीन महीना, तीन साढ़े तीन महीने का टाइम मिल जाएगा। आप लोग अभी से भी अगर स्टार्ट करिएगा ना तो श्योर कि हंड्रेड परसेंट तैयारी हो जाएगी। और नागपुरी का तो पूरा क्लास दिया हुआ है और कंप्लीट मटेरियल प्रोवाइड की जा रही है Exam Format की ओर से। Complete material plus twenty four full length test मात्र आपको पाँच सौ उनचास रुपये में दिया जा रहा है। Complete material plus twenty four length test. और अगर आपको सिर्फ twenty four full length test लेना है तो मात्र आपको दो सौ निन्यानवे पे करना होगा। लेकिन अगर आप मटेरियल प्लस टेस्ट लेना चाहेंगे, मतलब कि कॉम्बो पैक, तो पाँच सौ उनचास रुपये आपको पे करना होगा। और उसके बाद जितना भी ये सब pdf बन रहा है ना, जैसे आज पढ़ाई पढ़ाया गया, तो ये सब जितना भी पाँच छः pdf जमा होते रहेगा और आप लोग को प्रोवाइड होते रहेगी। जिन लोग मटेरियल परचेस करेंगे उन लोग के लिए अलग से ग्रुप चलेगा और वहाँ पे ये सब pdf को एग्जाम तक दिया जाते रहेगा। तो आप लोग के लिए ज़बरदस्त तैयारी हो जाएगी दोस्तों। इसलिए रिक्वेस्ट है कि आप लोग मटेरियल परचेस करें और तैयारी को धार दें। आप लोग 8002858674 इस नंबर पर आप लोग Whatsapp करके मटेरियल परचेस कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पे क्या है, वसुधा का देहो जीवन में उनतीस में सौ हो जाएगा। तीस नंबर देखते हैं, कवि अपन कविता के माध्यम से का के फूके के बात करत है। कितना शानदार प्रश्न है, ऑप्शन देखिएगा दिमाग घूम जाएगा। तो का के, रणभेरी के, सहनाई के, भेर के, बांसी के, का के बोलिए?
तो किसको फूकने की बात किया है? ऑप्शन नंबर तीस में क्या हो जाएगा? तो रणभेरी के बात किया गया है, ठीक है, रणभेरी के। और बहुत के भेर मारेगा लेकिन भेर के नहीं, रणभेरी। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, देवल में से कौन कवि का रसखान कर उपाधि देवल जा रहे? कौन बताइए? रसखान। तो रसखान को नईमुद्दीन मिर्दाहा को दिया गया है, जो कि बसंत जो है ना, बसंत कविता तो यही लिखे हैं, नईमुद्दीन मिर्दाहा को उसको उपाधि दिया गया है। कहा जाता है ये एक मुस्लिम थे, कहा जाता है कृष्ण भगवान इनको दर्शन दिए थे और ये उनके बहुत बड़ा भक्त बन गए थे और उनके ऊपर बहुत सारे कविता लिखे थे, इसलिए उसको रसखान की उपाधि दिया गया है। आगे चले, नेक्स्ट प्रश्न, अनमोल कविता के अनुसार केकर दूध परम अनमोल है? किसका दूध परम अनमोल है? किसका? माँ, गाय कर, सुधा दूध या सौभे, किसका बताइए? तो माँ का, माँ का दूध का कोई कीमत ही नहीं है जी, अनमोल है। आगे देखते हैं, पलाश केतकी गुलैची जैसन फूल कर वर्णन कौन कविता में भेलक है? किसमें हुआ? अनमोल, चांद मुस्काए, बसंत, रिंग चिंगिया, किसमें? बिल्कुल ऑप्शन ग बसंत में हुआ है। राम रघुवरे कविता के मुताबिक राम भगवान का जन्म बेरा आसमान में का गूंजत रहे? ऑप्शन है भेड़ कर आवाज, दुदुम्बी कर आवाज, रणभेरी कर आवाज, सहनाई आवाज, का चीज बताइए? ऑप्शन समझ जबरदस्त है, तो बिल्कुल ऑप्शन खा हो जाएगा, दुदुम्बी का आवाज बज रहा था। आगे देखते हैं, कवि अवनी शब्द का प्रयोग का ले कर है, ये मीनिंग से लिया गया है, ठीक है। तो कवि अवनी शब्द का किसके लिए? तो ये धरती के लिए किया है, धरती के लिए, ठीक है। चलिए आप लोग आंसर देते चलिएगा, कमेंट जरूर करिएगा दोस्त, ताकि मोटिवेशन मिलता है, ताकि नेक्स्ट पंद्रह पार्ट जो कि कविता का है उसको लेकर आएंगे। अ-, अगर आप लोग नहीं शेयर करिएगा, कमेंट नहीं करिएगा तो कैसे हम मेहनत करें यार। हाँ, मेरा खुद का अभी जो पीएससी की तैयारी चल रहा है, उसके बाद आप लोग के लिए मेहनत करते हैं। चलिए छत्तीस का देखते हैं, लौके लहठी पर काला दोनों हाथे गोई, लौके लहठी पर काला दोनों हाथे गोई, देवल कविता पंक्ति कौन कविता कर है के, किसका कौन कविता से लिया गया है? चार ऑप्शन आपके पास ये है। बिल्कुल ये मनमोहनी कविता से लिया गया है, जो कि लुझरी राग में लिखा गया है, ठीक है। लुझरी कैसा होता है? तो ये लुझक लुझक के होता है, ये एक तरह का डांस है, नृत्य गीत है, ठीक है। जय गोविंद मिश्र का लिखल कविता है क्या? जय गोविंद मिश्र का लिखा हुआ कविता कौन है? विद्या समधन नहीं, मनमोहनी, श्री वृंदावन पर या विकट समस्या। तो जय गोविंद मिश्र का कौन है? तो सैंतीस का हो जाएगा विद्या सम धन नहीं है, ये है। और आप लोग को बार बार बता रहे हैं कि जबरदस्त ट्रिक वाला वीडियो दिया हुआ है, एक बार देखिएगा, भूलना चाहिएगा तो भी नहीं भूलिएगा, इतना शानदार वीडियो है। आगे देखते हैं, कवि अपन कविता में बसंत ऋतु के कौन भगवान का वरदान माने हैं? अब कौन भगवान का वरदान माने हैं बसंत ऋतु को कवि?
शंकर, ब्रह्मा, राम, विष्णु, किसको? बिल्कुल ब्रह्मा भगवान के वरदान माने हैं। चलिए आगे देखते हैं। मौध और भंवरा, मौध मतलब मधुमक्खी है और भंवरा मतलब जो बड़ा बड़ा होता है, मधुमक्खी से बड़ा होता है उसको भावर या भंवरा। कर मधु मधुर संगीत फूल फरमान में का डाल देवेला, ये कविता से लिया गया है, का डालता है बोल दिए तो जान डाल देता है। आसान प्रश्न था। और लास्ट प्रश्न आज का देखते हैं हम लोग, मनमोहनी कविता में कवि नारी का कितना श्रृंगार का वर्णन कर है, कितना श्रृंगार का वर्णन किया है मनमोहनी कविता में? दस, सोलह, आठ या चौदह, बताइएगा, इसे कमेंट करके आप बताइएगा, जरूर बताइएगा कमेंट करके इसका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, और ये भी बताइएगा आपका सही कितना हुआ। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग पूरा लास्ट पंद्रह वीडियो की तैयारी करके आइएगा दोस्त, ठीक है। और हमारे शिक्षा मंत्री जी का आज कल देहांत हो गया, जिनको आज पंचत पंचतत्व विलीन करने के पर कार्रवाई पूरी की, की जा रही थी कुछ देर पहले तक। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग भी जो सोशल मीडिया में बहुत सारे देखा जा रहा है कि उनको कुछ उल्टा पुल्टा बोला जा रहा है, तो वो सब नहीं बोलना चाहिए दोस्त, क्योंकि वो वही एक है जो झारखंड के माटी से लड़ के बहुत ज़बरदस्त तरीके से वो झारखंड के जो भाषा और जो खतियान मुद्दा था उसको उठाए थे दोस्त। और दूसरी बात है कि जिसको मटेरियल परचेज़ करनी हो वो आप लोग एट डबल जीरो टू जो बताया गया नंबर eight double zero two eight five eight six eight five eight six seven four इस नंबर पर व्हाट्सअप करके और यही नंबर पर फ़ोन पे कर सकते हैं आप लोग। अगर कॉम्बो पैक परचेस करना होगा तो पाँच सौ उनचास पेमेंट करके स्क्रीनशॉट शेयर करिए, आपका मटेरियल और टेस्ट सीरीज ग्रुप में इनरोल कर दिया जाएगा। ठीक है, और बहुत जल्द आप लोग का हो सके चुनाव भी हो, हो सकता है, इनका सीट खाली होगा तो चुनाव हो सकता है। और अगर चुनाव अगर सरकार चुनाव में ध्यान नहीं देती है तो शिक्षा मंत्री पूरा बनने के चांस किनका है, तो पूरा चांसेस है सुदीप सुदीप कुमार सोनू जी का पूरा शिक्षा मंत्री बनने का पूरा संभावना बना हुआ है, वही शिक्षा मंत्री बन सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, तब तक के लिए धन्यवाद।